वीवान्स टेट ओकर्ष सभिन में फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ आज मैं सिखाने जा रहा हूं आज सिखाने चार्थ कर दिया जिसमें मैंने एंसे त्रिके टाइम लाइन्स नेखे परश्ट्र ब्रमंत कता दिया जिसे आप डिस्क्रिप्शन में या आई बर्टन या प्लैलिस्ट में पास सकते हैं मुझे आप आने कार्णों में भी फॉलो कर सकते हैं आप आने कार्णों में एक डाउनलड करके शुप्रिदर्श लिखते हुए मुझे फॉलो कर सकते हैं जहां मैं आसाम हिस्ट्री से लेके इंपोर्टेन ग्रामार और बहुत कुछ में सिखाने जा रहा हूं ऐसा में हिंदी और बेंगुली लेंग्विज में समयना का बाते हुए शुरू करते ही आज का टोपिक आज में सिखाने जा रहा हूं शमुद्र बर्मन के बारे में शमुद्र बर्मन के किनके पुत्र थे पुष्च बर्मन के पुत्र थे या पुष्च बर्मन शमुद्र बर्मन के पिता थे शमुद्र बर्मन गुपता वंक्ष के चंडर गुपता टू या कालिदाश के कंटेंपररी शमकालिन थे उन्ही महार थिराज कहा जाता था 55 वर्मं की तुरह वे 25 साल तक राज़त्य के थे वाला बर्मन पथम बाला बर्मन drie आपको सलसतंबद्ध हम मिल जाएगा बला ससी द को समुत्र बर्मन के पουत्र या मुद्र बाला बर्मन के पिता थे अम्रित पुत्री थे उनका विवा मेग वहाना कश्मी के राजा के साथ हुआ था कश्मी क्रोणिकल के अनुसार काम रूप में पथम बुद्धिजिम का स्प्रेट बाविस्तार कौन के थे अम्रित पभा के थे उनका राजकाल मिन्स बाला वर्मन वान का राजकाल 15 साल तक था अगर आपको मेरा पराना अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए और श्यार कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए अब इसीखते हैं कल्लान बर्मन के बारे में कल्लान बर्मन बाला बर्मन वान के पुत्र थे निधानपूर कॉपार प्लेट किन के समय पाए गे थे कल्लान बर्मन कोन थे वे कल्यान बर्मन के पुत्र थे उनका स्त्री का नाम क्या था यह इंपोर्टेंट क्वेशन है यह जनाबती वे दस साल तक राज़त तक किये थे महेंद्र बर्मन महेंद्र बर्मन कौन थे महेंद्र बर्मन गनपती बर्मन का पुत्र था या गनपती बर्मन महेंद्र बर्मन के पिता थे होस सक्रिफाइज काम रूप में पथम कौन शुरू किया था महेंद्र बर्मन शुरू किया था यह एक इंपोर्टेंट कुईस्टन है महेंद्र बर्मन बर्मन डानिष्टी का बहुत इंपोर्टेंट किंग था उनका राजकाल 35 वियार्ज तक था अगर आपको मेरा पराना अच्छा लगे तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जादा से जादा श्यार कीजिए ताकि दूस्तों को सिखने का मौका मिले मैं आन एकाडोमी में भी पराता हूँ जिसे आप आन एकाडोमी एप डाउनलोड करके शुप्रेदर्श लिखते हुए पास सकते हैं मैंने जहां आसाम हिस्ट्री का फुल कोफारेस हिंदी में करा दिया और एसामीस और बेंगलु में कराने वाला हूँ आपका बहुमुल समय देके इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्नबाद